नाराण हरी साकार कहने वाले सूरजपाल और भोले बाबा और उसके गुर्गों ने जो छिपाया वो सच एबीपी नियूज खोज लाया हमारे अंदर कवर कैमरे ने जो कैद किया उसमें धूर्ट सूरजपाल और उसके चेले चपाटों के स्याह सामराज्ज का पूरा सच है और बाबा के चरण रजवाले प्रपंच का कच्चा चिठ्था भी है ये तस्वीरे हांथरस वाले उसी समागम के लिए जमापीर गी जहां से सूरजपाल तो सुरक्षित निकल गया लेकिन उसकी चरण रज़ के चक्कर में भक्तों की किस्मत दगा दे गई इसलिए चरण रजवाले प्रपंच का पूरा सच चानने के लिए ABP News संगीता नाम की उस महिला के पास पहुँचा जिसका पती इस भगदल कांड में एक साथ कई किरदार निभा रहा है वो बाबा का भक्त है हांतरस वाले समागम के आयोजकों में से एक है भगदल कांड का आरोपी है और अब सलाखों के पीछे भी है नाम है मुकेश कुमार जिसकी पत्नी अब बाबा और उसके भगदल कांड से जोड़े बड़े राज खोल रही है संगीता बाबा को पाक साफ बता रही है चैनल रज के प्रपंच को नकार रही है लेकन उसकी बातों से सत्संग वाले मृत्ति लोग की कई पोलपटी खुल गए ये बात साफ हो गई कि पुलिस को पंडाल में घुसने से रोब कर यहां सेवादारों ने सारी कमान संभाल रखी यानि बाबा महफूज रहे इसके लिए पूरी बिसाथ पहले ही बिचा ली गई थी सेवादारों को पता था चरन रज के लिए ऐसी दौल नगेगी लेकिन उन्हें सिर्फ बाबा की फिक्र भक्तों की रत्ती भर चिंता नहीं चरन रज के लिए मारामारी सूरजपाल के हर समागम का क्लाइमेक्स होता था हर समागम में चरन रज के लिए भोले भाले भक्तों की भीड उमरती रहती बाबा के हांतरस वाले शो में भी यही होने वाला था ये बात आयोजक और उनके घरवालों को अच्छी तरह पता थी सेवादारों को पता थी हैरत की बात है कि पुलिस और उसके खोफिया तंत्र को इसकी कोई खबर नहीं थी सवाल है कि आध्यात्म के नाम पर पलते अंत विश्वास को लेकर पुलिस और उसकी लोकल इंटेलिजन्स यूनिट आखिर कर क्या रही थी